बच्चों, पिछले क्लास में मैं इसलाम धर में मुहम्माद साहब की जीवनी के बारे में आप लोगों को बता चुकी हूँ, आज मैं उसी से related important प्रस्ण आप लोगों को बताने जा रही हूँ important प्रस्ण उत्तर है, पहला प्रस्ण है मुहम्माद साहब का जन, जान दीजिएगा मुहम्माद साहब का जन कब हुआ था एंसर है 570 इस्वी 570 मुहम्मद साहब का जन 570 इस्वी में हुआ था दूसरा इंपोर्टेंट प्रेस्ट है मुहम्मद साहब किस जाती के थे इसलाम धर्म की स्थापना उने की थी परंतु वे खुद किस जाती के थे एंसर है बद्दू जाती बद्दू मुहम्मद साहब बद्दू जाती के थे बद्दू एक खाना वदोस जाती होता है जिसका अपना कोई स्थाई निवास नहीं होता है उसे बद्दू जाती करते तीसरा इंपोर्टेट प्रस्ण है मुहम्माद साहद की पत्मी का क्या नाम था? पत्मी का नाम घदीजा था चोथा इंपोर्टेट प्रस्ण है मुहम्मद साहब का मित्र का क्या नाम था? मुहम्मद साहब के मित्र का क्या नाम था? एंसर है अबू बकर ज्यान देजेगा मुहम्मद साहब के मित्र का नाम अबू बकर था पार्चवा प्रश्ण है मुहम्मद साहब का दामाद का क्या नाम था? मुवम्मद साहब का दामात का क्या नाम था ईंसर है अली मुवम्मद साहब की दामात का नाम था अली छठा प्रस्न है मुभमद साहब ब्यापार के सिलसिले में कौन सा देश गय थे मुहम्मद साहब ब्यापार के सिल्सिले में कौन देश गए थे एंसर है यमन, सीरिया, मदीना साटवा प्रस्ण है धार्मिक अनुगूतियों की खबर धार्मिक अनुगूतियों की खबर सबसे पहले मुहम्मद साहब ने किसे बताया मुहम्मद साहब को जो धार्मिक अनुगूतियों हुई उसकी खबर सबसे पहले उन्होंने किसे बताया एंसर है धार्मिक अनुदूती की खबर सबसे पहले उन्होंने अपनी पत्नी ख़दीजा को बताया आठों प्रस्ण है इसलाम धर्म के पुरु में लोग कितने देवी देवताओं की फूजा करते थे इसलाम धर्म के पुरु मक्का में लोग कितने देवी देवताओं की फूजा करते थे एंसर है 540 340 देव डेवताओं की लोग उजा करते थे नौ प्रस्म है मुहम्मद साहब किसे विश्वास करते थे मुहम्मद साहब कितने इस्वर पर विश्वास करते थे एंसर है एकेश्वरवाद एकेश्वरवाद अठाथ एक इस्वर एक अल्लाह पर विश्वास करते थे बहुत ही important प्रस्ण है वे मुर्ति पूजा का विरोध करते थे और सिर्थ एक इस्वर पर करते थे दस्वर प्रस्ण है किन लोगों के विरोध के कारण मुहमद साहब को मक्का छोड मदीना जाना पड़ा मुहमद साहब को मक्का छोड मदीना जाना पड़ा धन्यवाद